Hi everyone, welcome back to our channel. I hope you all are well. तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं गोभी के बहुत ही टेस्टी पराठे की रेसिपी, जो बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं और इसे बनाना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो आज मैं आपको इसका एक बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी और साथ में बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ, जो आपको और आपकी पूरी फैमिली को बिल्कुल पसंद आएगी। तो इस वीडियो को प्लीज़ पूरा एंड तक देखिए और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाली ऐसी डिलीशियस रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गोभी के पराठे को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे गोभी लिए हुए हैं। तो ये गोभी के फूल को ना मैंने अच्छे से निकाल के और साफ़ करके ले लिया है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले इसे ग्रेट करना है। तो मैंने यहाँ पे प्लेट लिया हुआ है, नीचे कोई भी बर्तन रख ले और उसके बाद मैंने यहाँ पे की ग्रेटर लिया हुआ है और उसके बाद हमें इसे ग्रेट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ऊपर के जो फूल होते हैं ना, हमें केवल उसे ही ग्रेट करना है, बाकी जो पीछे वाला उसका भाग है उसे हमें बिल्कुल भी ग्रेट नहीं करना है, उसे हमें साइड कर देना है। तो हम इसे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे ऊपर वाले हिस्से को। आप बड़े वाले जो होते हैं ना ग्रेटर या फिर छोटे वाले, किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस ऊपर की जो फूल थे ना उसे मैंने कद्दूकस कर लिया और जो बाकी भाग था उसे मैंने हटा लिया है। और बस बिल्कुल ऐसे ही सभी को हमें कद्दूकस कर लेना है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ना हमारा कद्दूकस होने के बाद रेडी हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही हमें सभी रेडी करना है। तो ये देखिए सारे फूल गोभी को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिए हैं, तो ये रेडी हैं। अब हम अब फटाफट से स्टफिंग रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई लिया हुआ है जिसमें मैंने ऑयल ऐड किया और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा मैंने इसमें जीरा ऐड किया, इसके अलावा हरी मिर्च ऐड की और साथ ही में अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। अब बस इसे हमें ना थोड़ा सा भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। तो बस मैंने इसे भून लिया, बहुत ही ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है। और उस टाइम पे जब अदरक लहसुन कुक हो जाए उसके बाद हमें इसमें ऐड कर देना है ये गोभी जिसे हमने कद्दूकस किया हुआ था। और बस उसे डाल के ना इसमें हमें बिल्कुल अच्छे से इसे मिला देना है। और अब हमें ना गोभी को भी भूनना है जब तक गोभी जो है वो अच्छे से कुक ना हो जाए तब तक के लिए। तो इसी टाइम पे मैं इसमें मसाले ऐड कर देती हूँ ताकि मसाले भी कुक हो जाए। बिल्कुल थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड किया हल्दी का पाउडर, साथ ही में गरम मसाला, धनिया का पाउडर, इसके अलावा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जीरा पाउडर, थोड़ा सा मैं इसमें काली मिर्ची का पाउडर ऐड कर रही हूँ, लाल मिर्च पाउडर और इसके अलावा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक, नमक स्वाद अनुसार। तो बस अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला करके और हमें इसी साथ में भून लेना है जब तक गोभी है वो भी अच्छे से कुक ना हो जाए और मसाले भी भुन ना जाए। तो ये सभी मसाले मैंने बहुत ही कम ऐड किए हैं, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी कि मैंने कितने मसाले कितनी क्वांटिटी में इस्तेमाल किया, आप वहाँ से देख सकते हैं। और बस इसे बिल्कुल अच्छे से ना मिला देने के बाद हम इसका ढक्कन लगा देंगे और उसके बाद हमें इसे कुक करने देना है। तो ये देखिए जो गोभी है ना वो कुक शुरू हो चुके हैं, जो पहले इसकी क्वांटिटी थी उसकी बहुत ही कम हो चुकी है। तो अब ये भुनना शुरू हो चुका है, लेकिन बिल्कुल परफेक्ट नहीं था। अब हमें इसे ढकना ज़रूरी नहीं है, बिना ढके हम इसे भून लेंगे।
तो बस ये देखिए गोभी बिल्कुल अच्छे से भुन चुके हैं। आपको गोभी को तब तक भुनना है जब तक गोभी से जितना भी मॉइस्चर है वो बिल्कुल निकल ना जाए और अच्छे से ये ड्राई कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। तो बस ये बिल्कुल रेडी है। लास्ट में मैंने इसमें हरी धनिया ऐड किया, आपको पसंद हो तो डालें वरना आप स्किप कर सकते हैं। और बस इसे अच्छे से मिला के गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और उसके बाद हमें इस स्टफिंग को ना ठंडा होने के लिए रख देना है। तो जब तक के लिए हमारा स्टफिंग ठंडा हो रहा है तब तक के लिए हम अपना डो बना के रेडी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक बोल में आटा ऐड किया है, गेहूँ का आटा है नॉर्मल जिससे हमारे घर में रोटियाँ बनती हैं, तो वो मैंने दो कप ऐड किया। इसके अलावा थोड़ा सा नमक डाल के इसे मैंने अच्छे से मिला दिया। और बस अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका डो बना के रेडी कर लेना है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा डो बन के रेडी हो चुका है। जैसा नॉर्मल रोटी के लिए सॉफ्ट डो हम बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही हमें सॉफ्ट डो बनाना है। तो बस ये देखिए मैंने ये इस डो को भी ना पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दिया था और उसके बाद हम इसे थोड़ा सा मसल लेंगे और उसके बाद हम इससे बॉल्स बना लेंगे। तो आप जिस साइज़ के बना रहे हैं पराठे उस साइज़ के अनुसार आप उसमें बॉल्स बना के रेडी कर लें। तो सारे बॉल्स मैं बना लूँगी। तो फ्रेंड्स मुझे अभी जितने पराठे बनाने हैं ना मैंने उतने बॉल्स बना लिए हैं। उसमें से मैंने यहाँ पर एक बॉल लिया और उसके बाद हाथों से उसे रोल करके इसे हम सूखे आटे में कवर करेंगे और हाथों से ना इसे कटोरी के शेप में कुछ इस तरीके से बना लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से हाथों से ही बना लेने के बाद ना हम इसमें स्टफिंग भर देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक स्पून लिया और स्पून की मदद से हम इसमें स्टफिंग भर लेंगे। तो चम्मच से मैं इसमें डालती जाऊँगी और चम्मच से मैं इसे थोड़ा सा ना प्रेस करती जाऊँगी ताकि हमारे पराठे में ना स्टफिंग बिल्कुल अच्छे से भरी हुई हो, तभी वो बिल्कुल असली वाले ना Gobhi paratha का टेस्ट देंगे। तो बस इसे हाथों से ना प्रेस करते जाए, दोनों हाथों का इस्तेमाल करें, एक हाथ से स्टफिंग को अंदर प्रेस करते जाए ताकि वो बाहर ना निकले और उसके बाद इसे अच्छे से ना कवर कर दें कुछ इस तरीके से। और बिल्कुल अच्छे से कवर कर देने के बाद इसे हाथों में कुछ इस तरीके से रोल कर लें। तो कुछ उस तरीके से ना हमारा ये जो पहला पराठे का जो हमारा डो है, जो हमारा बॉल है, वो बिल्कुल अच्छे से फिल होकर रेडी हो चुका है स्टफिंग से। तो इसे मैं साइड कर दूँगी। अब बिल्कुल ऐसे ही हमें बाकी सभी बनाने हैं। तो मैं आपको एक और दिखा रही हूँ। मैंने यहाँ पर एक और बॉल लिया, उसे मैंने सूखे आटे में कवर करके बिल्कुल वैसे ही हाथों से मैंने उसे कटोरी की शेप में बना करके अंदर मैं स्टफिंग भर रही हूँ। और स्टफिंग भर के उसे हाथों से या स्पून से आप उसे अच्छे से दबा दें और उसके बाद ऊपर से बिल्कुल अच्छे से ना जो आटे की लेयर है उसे अच्छे से कवर कर दें। और कुछ इस तरीके से हमारा दूसरा ही बन करके रेडी हो चुका। बिल्कुल ऐसे ही सभी फिल करेंगे और उसके बाद उसे बेलेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक ले लिया है।
और उसे मैंने सूखे आटे में कवर करके और इसे बेल लूँगी। तो फ्रेंड, आपको यहाँ पर भी एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप पराठों को बेलें तो आप उसमें बहुत ही ज़्यादा प्रेशर बिल्कुल भी ना लगाएँ। अगर आप बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे तो क्या होता है कि जो पराठे हैं ना उसके बाहर स्टफिंग आने लगती है, तो पूरे पराठे का टेस्ट हमारा ख़राब हो जाएगा। तो बस बिल्कुल हल्के हाथों से ना इसे हम बेल लेंगे। तो कुछ इस तरीके की थिकनेस है। इधर मैंने तवा गर्म होने के लिए रख दिया था और बिल्कुल गर्म तवे पे हम अपने पराठे को डाल देंगे और नीचे की तरफ से हम इसे थोड़ा सा ना सिकने देंगे। और जब ये नीचे की तरफ से थोड़ा सा सिकना शुरू हो जाए, इसे हम पलट देंगे और वापस से ना हम इसे नीचे की तरफ से थोड़ा सा सिकने देंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर ऑयल लगाएंगे। आपको घी पसंद है तो आप घी लगाएं, जो भी आपके पास है आप वो लगा लें और दोनों तरफ से ही ना अच्छे से ऑयल या घी लगाएं और उसके बाद दोनों तरफ से आप इसे बिल्कुल अच्छे से ना सेक करके अच्छे से कुक कर लिए पराठे को। और ये देखिए कुछ इस तरीके के जब उसमें ब्राउन स्पॉट्स आने लगे ना तो असली पराठे बिल्कुल वही अच्छे लगते हैं देखने में। तो बस इसी तरीके से दोनों तरफ से ये देखिए हमारे जो पराठे हैं वो तवे पे बहुत ही अच्छे से खिल गई हैं, यानी कि काफ़ी अच्छा हमारा पराठा बन के रेडी हुआ है, काफ़ी अच्छे से कुक हुआ है। ये देखिए, और जब दोनों तरफ से कुछ इस तरीके से अच्छे से कुक हो जाए, पराठा निकाल लें और दूसरा डाल के वैसे ही कुक कर लें। नीचे की तरफ से हल्का सा सिक जाने के बाद उसे पलट लें और दोनों तरफ से ऑयल या घी जो भी आपको पसंद है या जो भी आपके पास अवेलेबल है आप वो लगा करके और अच्छे से पराठे रेडी कर लें। और कुछ इसी तरीके से सारे पराठे बना करके हम रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे गर्मा गर्म गोभी के पराठे बन करके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं फ्रेंड। तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ये बटर रख दे रही हूँ। फ्रेंड्स, ये गोभी के पराठे इतने ज़्यादा टेस्टी होते हैं ना कि आपको इसके साथ किसी भी सब्जी, किसी भी चटनी, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हो। तो मैंने आपको ये देखिए तोड़ के मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए अंदर की स्टफिंग बिल्कुल अच्छे से स्टफिंग भरी हुई है और आटे के लिए बिल्कुल ही पतली है। तो जो असली जो स्टफ़ पराठे होते हैं ना, इसी तरीके के पराठे में मज़ा आता है जिसमें स्टफिंग बिल्कुल अच्छे से भरी हुई हो। तो काफ़ी टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को कब ट्राई करने वाले हैं मुझे ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you so much.